किटानों से बचने के लिए हम हर तरह की सावधानिया बरतते हैं, लेकिन क्या सिर्फ इतना काफी है? नहीं! हाथ अच्छे से धोने के बाद भी अगर ठीक से नहीं सुखाए, तब भी हम बीमार हो सकते हैं. यूज किये हुए गीले टावल्स, जर्म्स और बैक्टीरिया के पनपने की एक उत्तम जगा होती है. बैक्टीरिया नमी और सीलन वाली जगों पर आसानी से पनपते हैं, और बात्रूम से ज्यादा नमी अपने घर में और कहां हो सकती है? प्रमानित है कि हाथ की सफाई सही धंग से धोने पर ही होती है. लेकिन अगर हाथों को साफ टावल से नहीं सुखाया, तो सफाई अधूरी है. इसलिए मौजूदा हालातों में हम सभी को साफ टावल का इस्तमाल करना चाहिए. जानते हैं कैसे? अपने टावल को हर दो दिन में नियम से धोएं. गरम पानी से टावल धोने पर सारे किटानू मर जाते हैं. इस्तमाल के बाद अपने टावल को धूप में सुखाएं. गीले टावल का इस्तमाल ना करें, खास कर किचन टावल्स का. अपने नहाने के टावल को किसी के भी साथ शेर ना करें हर फैमिली मेंबर का अपना अलग टावल होना चाहिए सफाई तब तक अधूरी है जब तक आपके टावल साफ सुत्रे और जर्म फ्री ना हो अपने टावल को साफ रखें, सूखा रखें और स्वस्त रहें